नमस्ते प्रिय छात्र, Learners Academy English School e learning classes में एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है। बच्चों, आज हम कक्षा तीन में हिंदी विषय में चैप्टर सिक्स Puchhna Mali Se इस पाठ का किताबी अभ्यास देखेंगे। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं कठिन शब्दों के अर्थ। सुगंधित मतलब खुशबूदार, कपास मतलब कॉटन मतलब रुई, आदर सम्मान, कुरूप बदसूरत, रेशो धागो, रक्षा बचाव, प्रिय प्यारे, गुण तो विशेषताएं, उपयोगिता मतलब महत्व, क्षमा मतलब माफ। बच्चों, पाठ बोध में प्रश्न एक में कुछ मौखिक प्रश्न दिए गए हैं। इन प्रश्नों के उत्तर आपको लिखने नहीं हैं, परंतु ओरल ही मौखिक देने हैं। प्रश्न एक, प्रश्नों के उत्तर दो, मौखिक। क, सभी फूल कपास से क्यों चिढ़ते थे? उत्तर में क्या आएगा? उत्तर में आएगा, सभी फूल कपास से इसीलिए चिढ़ते थे क्योंकि माली उसका ज़्यादा ध्यान रखता था। ख, गुलाब ने अपनी प्रशंसा में माली से क्या कहा? उत्तर में आएगा, गुलाब ने कहा कि मैं फूलों का राजा हूँ, कपास का पौधा मेरे पास शोभा नहीं देता। ग, सुंदर फूलों ने अपनी क्या-क्या उपयोगिताएं गिनाई? उत्तर में आएगा कि सुंदर फूलों ने कहा कि सभी लोग उन्हें आदर देते हैं और उनकी सुगंध सभी को अच्छी लगती है और उन्हें देवताओं पर भी चढ़ाते हैं। इस तरह से वे सबको प्रिय है। इस तरह से अपनी उपयोगिता गिनाई। लिखित। बच्चों, यहाँ पर आपको ये प्रश्नों के उत्तर अपने टेक्स्ट बुक में भी लिखने होंगे एवं प्रश्न और उत्तर दोनों अपनी नोटबुक में भी लिखने होंगे। क, कपड़े कैसे बनाए जाते हैं? उत्तर में हम क्या लिखेंगे? कपड़े कपास के रेशों से सूत काट कर बनाए जाते हैं।
ख, दीपक की बाती बनकर कौन जलता है? उत्तर में लिखेंगे, दीपक की बाती बनकर कपास का फूल जलता है। ग, माली ने फूलों को क्या समझाया? उत्तर में हम लिखेंगे, माली ने फूलों को समझाया कि रूप, रस, गंध ही नहीं, गुण सबको प्रिय होते हैं। घ, सभी फूलों ने कपास से क्षमा क्यों मांगी? उत्तर में लिखेंगे, सभी फूल कपास की उपयोगिता जान चुके थे, इसलिए कपास से क्षमा मांगी। प्रश्न दो, सही वाक्य पर सही का निशान और गलत पर गलत का निशान लगाओ। बच्चों, यहाँ पर हमें वाक्य कौन सा सही है और कौन सा गलत है ये दर्शाते हुए यहाँ पर निशान करने हैं। क, माली कपास की ज़्यादा देखभाल करता था। तो सही है ना, कपास की ज़्यादा देखभाल करता था माली। तो यहाँ पर हम सही का निशान लगाएंगे। ख, सभी फूलों ने कपास की शिकायत की। सभी फूलों ने शिकायत की थी ना कपास की, तो यहाँ पर हम सही का निशान लगाएंगे। गेंदा फूलों का राजा है, तो ये वाक्य तो गलत है ना, क्योंकि फूलों का राजा कौन है? गुलाब है। तो यहाँ पर हम गलत की निशानी लगाएंगे। कपास का फूल देवी देवताओं पर चढ़ाते हैं, गलत। गुण ही सबको प्रिय होते हैं। जी हाँ, गुण ही सबको प्रिय होते हैं ना, तो यहाँ पर हम सही का निशान लगाएंगे। प्रश्न तीन, माली ने ऐसा क्यों कहा कि रूप रस गंध ही नहीं गुण सबको प्रिय होते हैं, ऐसा माली ने क्यों कहा? तो उत्तर में हम लिखेंगे, माली ने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि वह सभी फूलों को बताना चाहता था कि आप सबकी तरह कपास में रंग, रूप और सुगंध न होने पर भी अपने गुणों और उपयोगिता के कारण कपास सबका चहेता है।
तो बच्चों, आशा है कि आपको चैप्टर सिक्स Puchhna Mali Se के अभ्यास के शब्द के अर्थ एवं पाठबोध के प्रश्नोत्तर अच्छे से समझ में आ गए होंगे। आपको अपनी हिंदी की टेक्स्ट बुक एवं हिंदी की नोटबुक में यहाँ तक लेखन कार्य पूर्ण करना होगा। आगे भाषा ज्ञान के प्रश्नों के उत्तर हम नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे। Thank you.